Dear seniors, TharBar Thoughts में खुशामदीद। डियर कैंडिडेट्स, आज हम matriculation new text English science text book board writing portion cover करते हैं। Unit one point four language के फोर स्किल्स हैं, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, लिसनिंग। इन चार स्किल्स में से राइटिंग स्किल है उसको ज़्यादातर फोकस किया जाता है। क्यों? तो ग्रामर भी राइटिंग में असेस होती है और जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं चाहे प्रोविंशियल लेवल पे और फेडरल लेवल पर C S S, P C S, तो इन सारों में राइटिंग को असेस किया जाता है। ये अच्छी चीज़ है। अब जो न्यू सिलेबस है इसमें तकरीबन सिक्स से लेकर इंटरमीडिएट तक राइटिंग ये चारों स्किल्स मौजूद हैं। पहले जो ओल्ड बुक्स थे उनमें कुछ प्रॉब्लम था, लेकिन न्यू हैं ये उस हवाले से कुछ जो हैं बेटर बुक्स हैं। तो राइटिंग स्किल बहुत अहम है। राइटिंग स्किल में अमूमन प्री स्ट्रेटजी को इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि बंदा लिखने पे बैठता है तो लिखने से पहले दिमाग को जो है वो सोचना पड़ता है कि क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। तो प्री राइटिंग स्ट्रेटजी इस्तेमाल करनी है, जिसको कहा जाता है clustering, mind mapping, brainstorming. Clustering का मतलब है आपको कोई भी टॉपिक दिया गया है तो उस टॉपिक पे आप सोचेंगे, आपका ब्रेन कुछ लिखने पे मजबूर होगा। उस थिंकिंग के प्रोसेस के दौरान आप क्या करेंगे, एक स्ट्रेटजी बनाएंगे clustering की, mind mapping की, पॉइंट्स लिखेंगे कि ये ये मुझे लिखना है इसमें। तो clustering इसको कहा जाता है pre writing strategy and writing a unified paragraph. Clustering क्या है? Clustering is also called mind mapping और idea mapping. Clustering को mind mapping, idea mapping कहा जाता है। भाई आपको टॉपिक मसलन सिंध मिला है तो सिंध में क्या क्या चीज़ है या उस पर क्या लिखना है, ये जनरल टॉपिक है तो उसमें ये clustering करनी होती है। भाई सिंध की हिस्ट्री है, सिंध की इकोनॉमी उस पर लिख सकते हैं, एग्रीकल्चर पे लिख सकते हैं, क्लाइमेट पे लिख सकते हैं, कल्चर पे लिख सकते हैं और इन्होंने ब्लैंक्स दिए ये भी हम फिल करते हैं। और आगे क्या है, It is a strategy that allows you to list all possible ideas related to the topic. Topic आपको मिला है उस पर जो भी रिलेवेंट जो भी चीजें हैं उसको इकट्ठी करनी है, एक साथ जोड़नी है और उस पर लिखना है। क्या करना है, first write the subject topic in the centre of a page and circle it. पहले आपको जो टॉपिक दिया गया है वो सेंटर में लिखें और उसको क्लस्टर करें, साइड पे क्या क्या उसके बारे में आप लिखेंगे उसको लिखना है। Then as you think of other ideas related to that topic, write them around the central idea subject topic. जो आपको सोचना है लिखना है वो लिखें। मसलन सिंध दिया गया है तो ये और चीजें हैं, लेकिन इसमें एजुकेशन नहीं बताया गया, गवर्नमेंट सिस्टम का नहीं बताया गया। तो एक्सरसाइज नंबर में क्या ये मांगता है, look at the following cluster and Add two more things related to the Sindh. Two things आप ऐड कर सकते हैं, गवर्नमेंट सिस्टम एक ऐड कर सकते हैं, दूसरा आप एजुकेशन ऐड कर सकते हैं, या एजुकेशन की जगह पर आप हेल्थ इसमें नहीं दिया गया तो आप हेल्थ भी ऐड कर सकते हैं। तो ये डिफरेंट जो आइडियाज़ आप सिंध के बारे में लिखते हैं। मसलन इसके अलावा अगर हम बात करें, आपको जस्ट एजुकेशन सिस्टम दिया, education system of Sindh, Sindh नहीं just education system of Sindh आपका मेन टॉपिक है, तो सोचेंगे आप जस्ट जो एजुकेशन सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम आप देखेंगे कौन सा एजुकेशन सिस्टम है भाई। एक तो प्राइवेट सेक्टर है, प्राइवेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन है, दूसरा पब्लिक है, गवर्नमेंट एजुकेशन सेक्टर है, और गवर्नमेंट में जो उसका सिस्टम वो लिखेंगे, और प्राइवेट का जो वो लिखे भाई प्राइवेट में एग्जामिनेशन सिस्टम जो है वो तकरीबन सेमेस्टर बेस्ड होता है, और गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ एनुअल सिस्टम होता है, और एग्जामिनेशन सिस्टम आप लिखेंगे, असेसमेंट सिस्टम आप लिखेंगे। तो ये जो है वो कलेक्टेड आइडियाज़ और रिलेवेंट आइडियाज़ हैं, तो इसको कहा जाता है clustering. किसी भी टॉपिक पर clustering करनी है तो उस टॉपिक के मुताबिक और उस टॉपिक के रिलेवेंट मटेरियल आप लिखेंगे। Pre strategy writing means writing से पहले आपको क्या करना है, वो आपको mind mapping करनी है, आपको जो है वो brainstorming करनी है। mind mapping, brainstorming और pre writing strategy जिसको clustering कहा जाता है। तो clustering, mind mapping और pre writing strategy, और इसको हम कहें brainstorming. तो हर राइटिंग से पहले ये स्टेप जो है वो फर्स्ट स्टेप है, राइटिंग का फर्स्ट स्टेप है brainstorming. का टॉपिक गिवन है, उसके रिलेटेड आपको क्या लिखना है उसको आप पॉइंट आउट जॉट डाउन करेंगे।